दोस्तों long term investment stocks figure out करने के दो तरीके हो सकते हैं। या तो हम खुद से fundamentally strong stocks figure out करें और उनमें Buy on DIPS की स्ट्रैटेजी अपनाते हुए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के तहत होल्ड करें, या हम किसी ऐसे एप्लीकेशन का इस्तेमाल करें जो कि हमारा ये काम आसान कर सके। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि ये हम कैसे अचीव कर सकते हैं सर्टेन लाइव एग्जाम्पल्स के साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं umesh tripathi आपका स्वागत करता हूं stock4retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम ऐसे इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जिनमें कि हम Buy on DIPS करते हैं। अब Buy on DIPS का मतलब जब किसी ऐसे स्टॉक में गिरावट हो जाए जिसको कि हमने अपनी वॉच लिस्ट में रखा हो, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के तहत रखा हो, तो हम उसमें इन्वेस्टमेंट करें। तो यहाँ पे वीडियो को पूरा देखिए और कुछ नया सीखिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, ठीक है। पहले हम stock market की करंट सिचुएशन जान लेते हैं, उसके बाद हम स्ट्रैटेजीज डिस्कस करेंगे। यहाँ पे stock market की करंट सिचुएशन अगर आप देखें तो आप देख सकते हैं कि पिछले तीन चार दिनों से मार्केट एक सर्टेन पॉइंट से रिवर्ट करने की कोशिश कर रहा है। जैसा कि हमने पिछले वीडियोज में फिगर आउट किया था, ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है, ये पर्टिकुलर पॉइंट एक अच्छा सपोर्ट का काम कर रहा है, वहां से इसने रिवर्ट दिया और इसके बाद से यहाँ पे सस्टेन करने की कोशिश हो रही है। अब अगले कुछ दिनों में stock market में तीन संभावनाएं हो सकती हैं, या तो stock market फर्दर मूव कर सकता है ऊपर की तरफ, या stock market यहाँ पे कंसोलिडेट कर सकता है, या stock market में फर्दर दो तीन परसेंट की गिरावट नीचे की तरफ और हो सकती है। ठीक इन्हीं सब इंपॉर्टेंट बातों पे ध्यान देते हुए हमें अपने वॉच लिस्ट पे फोकस करना चाहिए। चलिए अब यहाँ पे एक सर्टेन स्टॉक का एग्जाम्पल लेते हैं और इससे हम समझने की कोशिश करते हैं कि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक वाकई में होता क्या है। ठीक, यहाँ पे देखिए तो आप देख सकते हैं कि मार्केट प्राइस जो है इसका अठारह सौ बत्तीस रुपये का है और करंटली यहाँ पे देखें तो आप देख सकते हैं कि आपको ग्राहम नंबर के हिसाब से थोड़ा महंगे दाम पे मिल रहा है। अब ग्राहम नंबर अगर हम ध्यान दें तो हमारी वीडियोज में हमने आपको सिखा रखा है कि Value Investing के तहत बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है, जिससे कि हम ऐसी कंपनियां फिगर आउट करते हैं जिनमें कि अगर हमें ग्राहम नंबर करंट प्राइस से ज़्यादा पर मिल जाए तो वो हमारे लिए एक विनिंग काइंड ऑफ इन्वेस्टमेंट होता है Value Investing के पर्पस से। जस्ट बिकॉज कि ग्राहम नंबर ज़्यादा है सीएमपी से यानी कि करंट मार्केट प्राइस से, डजेंट मीन कि वो स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। तो ये एक पैरामीटर होता है, एकमात्र पैरामीटर नहीं होता है। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है या नहीं उसके लिए हम अदर पैरामीटर्स देखते हैं, और वो पैरामीटर्स कौन से हो सकते हैं? वो पैरामीटर्स होते हैं कि कंपनी आपको रिटर्न ऑन equity एटलीस्ट पंद्रह परसेंट से ज़्यादा जनरेट कर रही है या नहीं। तो यहाँ पे ये कंपनी thirty one percent return on equity generate कर रही है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यहाँ पे पंद्रह परसेंट से ज़्यादा है या नहीं, फोर्टी परसेंट के आसपास यहाँ पर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है इसका।
साथ ही साथ सेल्स ग्रोथ ट्रैक रिकॉर्ड देखिए पिछले सात सालों का, तो यहाँ पे एटलीस्ट दस परसेंट से ज़्यादा आपको देखने को मिल रहा है, राइट। इसके साथ ही साथ हमें कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स भी देखने होते हैं कि company consistently dividend pay out कर रही है या नहीं, ठीक। तो यहाँ पे company consistently dividend pay out कर रही है, कंपनी प्रॉफिट भी जनरेट कर रही है, कैश फ्लो भी पॉजिटिव है, पित्रोस्की स्कोर के हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रही है। पित्रोस्की स्कोर नौ स्कोर्स का एक पैरामीटर होता है जहां से हमें पता चलता है कि कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रही है या नहीं। और इसके साथ ही साथ डेट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे देखिए डेट 8,800 करोड़ का दिख रहा है, but debt to equity 0.10 है। डेट का प्रेशर है ही नहीं इस पर्टिकुलर कंपनी के, क्योंकि इसके पास एसेट्स बहुत खास तौर पे बहुत ज़्यादा है। और साथ ही साथ प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से आपको ये स्टॉक अभी अंडर वैल्यूड दाम के आसपास ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इंडस्ट्री पी से हालांकि यहाँ पे कम पी पे ट्रेड करते हुए दिखाई दे रही है, ठीक है। तो फंडामेंटली यहाँ पे ये कंपनी हमें बहुत साउंड लग रही है, हमने देख लिया। अब हमें देखना होता है कि फ्यूचर में क्या ग्रोथ का पर्सपेक्टिव हो सकता है इस पर्टिकुलर कंपनी के लिए। तो एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर जो कि हम मिस कर देते हैं वो ये होता है कि इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन क्या है। तो करंट मार्केट कैपिटलाइजेशन पे ध्यान दें तो सात लाख साठ हज़ार करोड़ का यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन है। तो कंपनी अगर आपको पाँच गुना दस गुना ग्रो करते हुए दिखाई दे रही है तो वहाँ पे ये जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है तीस लाख पैंतीस लाख करोड़ का होना पड़ेगा। तो ऐसे में इस कंपनी को फर्दर ग्रो करने में बहुत ज़्यादा मुश्किलें आने वाली हैं। तो यहाँ से हमने देखा कि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक हमारे पास होना चाहिए और फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक होने के लिए कौन से वो पैरामीटर्स होते हैं जिन्हें कि हमें देखना होता है। अब दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर हमने जो डिस्कस किया था वो था कि कोई ऐसा एप्लीकेशन हो जो कि हमें ये सब आसानी से करके दे सके। देखिए, अगर कोई एप्लीकेशन हमें ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग के एडवांस टूल प्रोवाइड करने के साथ ही साथ रिसर्च भी प्रोवाइड करे और रिसर्च कॉल्स भी प्रोवाइड करे जिससे कि हम अपनी ट्रेडिंग डिसीजंस को आसानी से ले सके, तो ये होगी ना हमारे लिए एक win win kind of situation. BlinkX by JM Financial provide करता है इन डेप्थ रिसर्च कॉल्स जो कि ऐप पर डायरेक्टली अवेलेबल होता है। ये रिसर्च आपको बेसिकली बताता है कि आपको स्टॉक्स में कब इन्वेस्टमेंट करना है, कब उसमें एग्जिट करना है, क्या एग्जिट स्ट्रैटेजी होनी चाहिए और कितने टाइम फ्रेम में आपके टारगेट्स अचीव हो सकते हैं। ये फीचर काफ़ी यूजफुल होता है खासतौर पे बिगिनर्स के लिए। सो अगर आप भी कंफ्यूजन में हो स्टॉक्स को लेकर कि बाई करें या सेल करें, तो आप सेकंड ओपिनियन इनके रिसर्च फीचर के थ्रू ले सकते हैं। और इतना ही नहीं, BlinkX बेसिकली आपको प्रोवाइड करता है जीरो ब्रोकरेज पर unlimited trading facility across equity, IPO, currency और एनएसई फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस, और वो भी at just rupees one ninety nine rupees two months के प्लान पे या seven ninety nine rupees ten months के प्लान पे without any further extra charges. इसके अलावा BlinkX आपको एक डेडिकेटेड रिलेशनशिप मैनेजर भी प्रोवाइड करता है जो कि आपको आपकी डिसीजन मेकिंग में हमेशा साथ देता है। आपको इसके साथ 70 plus pre defined research reports WhatsApp पे डायरेक्टली मिलते हैं। इसके साथ ही साथ super smart watch list, strategy builder और वीकली वेबिनार्स के जरिए आप मार्केट में हर अपडेट से कनेक्टेड रह सकते हैं। और तो और इनके अगर प्ले स्टोर की रेटिंग की बात की जाए तो वो 4.7 है और इनका ऐप स्टोर रेटिंग 4.6 है। ये हमें बताता है कि इसके यूजर्स ना सिर्फ इसको ट्रस्ट करते हैं बल्कि ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन बन गया है investors एंड ट्रेडर्स कम्युनिटी के लिए। तो BlinkX आप भी ट्राई कर सकते हैं, ना सिर्फ ब्रोकरेज सेव करने के लिए बल्कि ये सब फीचर्स का इस्तेमाल करते हुए अपनी Investing एंड trading जर्नी को आसान बनाने के लिए। लिंक्स और डिटेल्स हमने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे हम कर, बात कर रहे थे एक कंपनी के फंडामेंटल्स की। यहाँ पे कंपनी का नाम हम आपको नहीं बता रहे हैं, अगर आपको समझ में आ रहा है कि कंपनी कौन सी है, हिंट आपको मैं दे देता हूँ, ये IT की one of the top three companies है, थ्री जायंट प्लेयर्स में है और साथ ही साथ ये अठारह सौ रुपए के आसपास ट्रेड कर रही है। तो अगर आपको समझ में आ रहा है तो कमेंट करके जरूर बताइए, ठीक। यहाँ पे हमने देख लिया कि फंडामेंटल्स हम कैसे देखते हैं। अब हम ये समझते हैं कि ओवरऑल टेक्निकल्स के हिसाब से हमारी Buy on DIPS स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है। देखिए, दो Buy on DIPS स्ट्रैटेजी हो सकती है। एक तो फंडामेंटल्स के हिसाब से अगर हमें अंडर वैल्यूड दाम दिख रहा है तो वहां पे हम बल्क में इन्वेस्टमेंट करने का प्लान कर सकते हैं या Buy on DIPS का इन्वेस्टमेंट करने का प्लान कर सकते हैं। वहां पे हालांकि ऑलमोस्ट बॉटम हो चुका होता है स्टॉक का, तो डिप्स के चांसेस कम मिलते हैं। हालांकि अगर स्टॉक्स में रीसेंट हाई से गिरावट हो रही हो तो वहां पे Buy on DIPS स्ट्रेटेजी हमारी परफेक्टली फिट बैठती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो आप देख सकते हैं कि रीसेंट हाई स्टॉक ने यहाँ पे बनाया था, राइट। अब रीसेंट हाई बनाने के साथ ही साथ आप देखिए तो ये जो पर्टिकुलर सपोर्ट बना रहा था उस सपोर्ट को ब्रेक किया और इसमें गिरावट होनी शुरू हुई। तो यहाँ पे एक डिप बना छोटा सा, राइट। अब ये डिप कितने परसेंट का होना चाहिए, हमारा सवाल ये होना चाहिए। मोस्टली क्या होता है कि एक डिप पाँच परसेंट से ज़्यादा हो तो वो हमारे लिए एक अच्छा एवरेज बाइंग प्राइस देके जाता है। तो ऐसे में अगर रीसेंट हाई से पाँच परसेंट की गिरावट हो जाए, अब यहाँ पे सिंस हम एक trading नहीं ले रहे हैं, हम ये एक इन्वेस्टमेंट के पर्पज से Buy on dip की स्ट्रेटेजी क्रिएट कर रहे हैं, तो हमारी पाँच परसेंट की कैलकुलेशन यहाँ से होगी, ना कि यहाँ से। अगर हमें ट्रेड लेना होता तो हम यहाँ से एक तरह से देखें तो या तो पुट बाई कर रहे होते या यहाँ से हम शॉर्ट कर रहे होते, ठीक। सिंस हम यहाँ पे ट्रेड नहीं ले रहे, हमें एक बाई करना है, तो हम यहाँ पे Buy on dip स्ट्रेटजी के तहत ये जो रीसेंट हाई था इससे कैलकुलेट करेंगे पाँच परसेंट। तो यहाँ पे आप देखिए रीसेंट हाई अगर मान लेते हैं कि रीसेंट हाई करीब करीब उन्नीस सौ पचहत्तर रुपए के आसपास था, तो यहाँ से हम कैलकुलेट करेंगे उन्नीस सौ पचहत्तर से पाँच परसेंट अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो ये करीब करीब होता है सौ रुपये। उन्नीस सौ पचहत्तर से यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो सत्रह सौ चौबीस रुपये आ गया था ये स्टॉक। तो सीधे सीधे एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिल गई थी, एक वन टाइम बाई अपॉर्चुनिटी मिल गई थी based on buy on dip strategy, right. अब मान लीजिए कि ये स्टॉक फर्दर यहाँ से और नीचे चला जाता है, तो हम ये वाला पॉइंट मार्क कर लेते हैं जहाँ पे हमने बाई किया था पाँच परसेंट की गिरावट पे, और फिर उसके बाद फर्दर अगर चार पाँच परसेंट और यहाँ पे प्राइस नीचे चला जाता है तो वो एक और बी टू हो सकता है, यानी कि एक और बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। अब खास तौर पे जब लॉन्ग टर्म investors बाई करते हैं, Buy on dip strategy लगाते हैं, तो Buy on dip strategy उनकी अलग हो सकती है। यहाँ पे हम एक यूनिक Buy on DIPS की स्ट्रैटेजी फॉलो करना चाह रहे हैं, जिसमें कि हम ऐसे स्टॉक्स जो कि फंडामेंटली स्ट्रांग हों, जहाँ पे हमने देखा हो कि उसके फंडामेंटल्स ना सिर्फ स्ट्रांग हैं बल्कि उसके सेल्स ग्रोथ के हिसाब से, उसके प्रॉफिटेबिलिटी की ग्रोथ के हिसाब से एक ग्रोथ स्टॉक की कैटेगरी में भी आता है, तो रीसेंट हाई हम वहाँ पे मार्क कर लेते हैं। एक दिन के कैंडल स्टिक चार्ट पे मार्क करना चाहें तो एक दिन के कैंडल स्टिक चार्ट पे मार्क कर सकते हैं, एक वीक के कैंडल स्टिक चार्ट पे मार्क करना चाहें तो एक वीक के कैंडल स्टिक चार्ट पे मार्क कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम पाँच पाँच परसेंट की गिरावट का इंतजार करते रहते हैं। अब यहाँ पे पाँच पाँच परसेंट की गिरावट होते होते मान लीजिए कि स्टॉक पैंतीस चालीस परसेंट तक गिर गया, पचास परसेंट तक गिर गया, तो क्या सबसे बड़ा सवाल हमारा यही होता है, क्योंकि हम मोस्टली investors क्या करते हैं, जैसे स्टॉक को हमने बाई किया, अगर स्टॉक इवन दो परसेंट तीन परसेंट भी गिर गया तो हम बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं और हमें ये सवाल कचोटने लगता है कि भाई ये स्टॉक पंद्रह बीस परसेंट गिर गया तो मेरा तो सब कुछ वहाँ पे चला जाएगा क्योंकि मैंने सब कुछ लगा रखा है। तो ऐसे में अगर हम स्ट्रैटेजिकली उसमें Buy on DIPS करते रहते हैं तो जब जब उसमें गिरावट हो रही होती है तो गिरावट पे हमें अच्छी एवरेज बाइंग प्राइस मिल रही होती है और वहाँ पे लॉसेस के चांसेस हमारे कम हो जाते हैं। ठीक, तो यहाँ पे हम इसको समझ लेते हैं एक वीक के कैंडलस्टिक चार्ट पे क्या हो रहा है। तो एक वीक के कैंडलस्टिक चार्ट पे अगेन देखिए आपको रिसेंट हाई यहाँ पे मिला था, राइट। रिसेंट हाई से यहाँ पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल चुकी है based on buy on dips strategy. अब आप कह रहे होंगे कि नहीं भाई यहाँ पे भी तो मिली थी, पाँच परसेंट की गिरावट हुई थी। एग्जैक्टली यहाँ पे एक Buy on dip की स्ट्रैटेजी काम कर गई। इस पे एक सर्टेन यहाँ पे बाइंग एवरेज प्राइस चौदह सौ पचास रुपये का मिल गया। यहाँ पे करीब करीब आप देखें तो सत्रह सौ साठ रुपये के आसपास मिल गया। यहाँ पे चौदह सौ पचास और सत्रह सौ साठ को अगर हम अगेन एवरेज कर देते हैं तो हमें एटलीस्ट वहाँ पे एक मार्जिन मिल रही है, एक कम बार्गेन प्राइस मिल रहा है। तो ये बार्गेन प्राइस हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के तहत। अब इसको अगर हम देखें कि कहाँ कहाँ हमें Investing अपॉर्चुनिटी मिली है, तो आप देखिए कई बार Investing अपॉर्चुनिटी मिली है। यहाँ पे इस गिरावट में करीब करीब दो बार Investing अपॉर्चुनिटी मिली है, यहाँ पे करीब एक बार Investing अपॉर्चुनिटी मिली है। तो ऐसे छोटी-छोटी हमारे पास Investing अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रहती हैं ऐसे स्टॉक्स में बेस्ड ऑन टेक्निकल एनालिसिस। अब अगर इसी को हम कर दें एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पर। तो एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पर आप देख सकते हैं अगेन यहाँ से जब जब एक महीने में बड़ी रेड कैंडल्स फॉर्म होती हैं तब तब यहाँ पे बड़ी गिरावट होती है और उसके बाद फिर से रिवर्जेंस होते हैं। उसके बाद यहाँ पे रिवर्जन हुआ, उसके बाद यहाँ पे रिवर्जन हुआ। अब यहाँ पे हो सकता है फर्दर रिवर्जेंस हो। अगर रिवर्जेंस नहीं होते हैं तो यहाँ पे गिरावट होने के चांसेस हैं या कंसोलिडेट कर सकता है, जैसा कि हमने निफ्टी फिफ्टी के चार्ट में डिस्कस किया था। तो इसके जवाब में भी हमें स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी कि अगर कंसोलिडेट करने लगा तो हमारी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, अगर गिरावट हो रही है तो Buy on DIPS की वहाँ पे स्ट्रैटेजी लग जानी चाहिए, अगर ऊपर जा रहा है तो हमें इंतजार करना चाहिए एक रिसेंट हाई बनने का और फिर Buy on dip वाली पाँच परसेंट की स्ट्रैटेजी हमें वहाँ पे लगानी चाहिए। तो ये अगर हम स्ट्रैटेजी क्रिएट करते हैं और स्ट्रैटेजी को फॉलो करने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पे लॉस होने के चांसेस हमारे कम होते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे अगर ध्यान दीजिए, ये जो पर्टिकुलर कंपनी है इसका लॉन्ग टर्म चार्ट अगर हम देखें, अगर इसको मैं स्क्वीज कर देता हूँ तो आप देखिए लॉन्ग टर्म चार्ट में इस स्टॉक में गिरावट तो होती है, गिरावट यहाँ पे हुई है, कई बार हुई है, लेकिन गिरावट के हर बार एक नया हाई बनाता हुआ चलता है और जब भी एक नया हाई बनाता है तो पिछले हाई से हाई रहता है। बस इतना सा इंपॉर्टेंट देखना है हमें, और जो लो रहता है वो पिछले लो से हाई रहता है। तो basically higher high higher low वाला पैटर्न फॉलो करता है अगर कोई भी स्टॉक, तो वो हमारी Buy on DIPS की स्ट्रैटेजी में शामिल हो सकता है। ठीक, I think यहाँ तक क्लियरली आपने समझा, राइट। अब कुछ एग्जांपल्स और ले लेते हैं जहाँ पे हम सीखेंगे कि Value Investing के तहत हम कैसे इन्वेस्टमेंट करते हैं। वैल्यू इन्वेस्टमेंट के तहत हम ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं जहाँ पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी का क्वेश्चन मिल रहा होता है। मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या होती है? मार्जिन ऑफ सेफ्टी बेसिकली हमारे पास एक मार्जिन मिलता है, एक डिस्काउंट काइंड मिलता है, जिसमें कि करंट प्राइस जो ट्रेड कर रहा होता है वो करंट प्राइस से जो बुक्स में वैल्यू होती है वो ज़्यादा होती हैं, यानी कि हमें कंपनी का एक्चुअल वैल्यू से कम दाम पे स्टॉक प्राइस बाई करने का मौका मिल रहा होता है। अब यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स ले लेते हैं। आप देखिए करंट स्टॉक प्राइस यहाँ पे सत्तर रुपए का चल रहा है, लेकिन ग्राहम नंबर यहाँ पे इक्यासी का है, यानी कि सीधे सीधे यहाँ पे पर share दस रुपए का डिस्काउंट मिल रहा है based on the Graham number. अब ग्राहम नंबर क्या होता है, पेट्रोस्की स्कोर क्या होता है, इन सब की ऑलरेडी डिटेल्स हमने बना रखी है वीडियोस, आप वो देख सकते हैं, आप सीख सकते हैं। और यहाँ पे अगर ध्यान दें तो ये स्टॉक ना सिर्फ ग्राहम नंबर के हिसाब से Value Investing का क्वेश्चन हमें वो प्रोवाइड कर रहा है मार्जिन ऑफ सेफ्टी का, बल्कि एक अंडर वैल्यूड दाम पे भी मिल रहा है। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि ऐसे स्टॉक्स जो कि आपको अंडर वैल्यूड दाम पे मिल रहे होते हैं उनमें Buy on DIPS की स्ट्रैटेजी डिफरेंट हो सकती है। उनमें सिंस हमें एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी मिल रही है, हम लॉन्ग टर्म के तहत बल्क इन्वेस्टमेंट करने का भी डिसाइड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए एक और एग्जांपल लेते हैं जिससे क्लियरली आपको समझ में आ जाएगा। करंट स्टॉक प्राइस अड़तीस रुपए का चल रहा है, यहाँ पे ग्राहम नंबर बासठ का है। यहाँ पे ध्यान दीजिए तो अगेन ग्राहम नंबर के हिसाब से मार्जिन ऑफ सेफ्टी आपको मिल रही है और साथ ही साथ अगर आप ध्यान दीजिए तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो सिक्स का है, पीजी रेशियो 0.14 का है, अगेन ये अंडर वैल्यूड की कैटेगरी में भी आ रहा है। तो ये जो स्टॉक्स हम डिस्कस कर रहे हैं इनके नाम इसलिए नहीं बता रहे हैं कि अगेन वो रिकमेंडेशंस की श्रेणी में आ जाएगा, तो यहाँ पे हम किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं दे रहे। अगर आप वीडियो शुरू से लेकर अंत तक फॉलो कर रहे हैं तो आपको क्लियरली सीखने को मिल रहा होगा और ये स्टॉक्स कौन से हैं ये भी आप क्लियरली डिफाइन कर सक रहे होंगे, क्योंकि आप सिंपल सा स्क्रीनर पर जाके टाइप करेंगे करंट प्राइस अड़तीस रुपये के आसपास है, स्टॉक का पी रेशियो जो है छः के आसपास है, सेल्स ग्रोथ 59 के आसपास है, ग्राहम नंबर 62 के आसपास है, तो ये आपको क्लियरली स्टॉक कौन सा है मिल जाएगा। ठीक, चलिए यहाँ पे एक और एग्जांपल लेते हैं। ये जो पर्टिकुलर कंपनी है आप देखिए एक सौ बयालीस रुपये के आसपास करंट प्राइस है, एक सौ नवासी का Graham number, again Graham number के हिसाब से आपको मार्जिन ऑफ सेफ्टी यहाँ पे मिल रही है। Price to earning ratio PG ratio के हिसाब से अंडर वैल्यूड दाम पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। डिविडेंड यील्ड 8.47 का है। अब ऐसे में हमें देखना होगा कि ये जो सेल्स ग्रोथ रेट 11% का है, इस सेल्स ग्रोथ रेट के साथ प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ रेट क्या रही है इसकी। देखिए कुछ कंपनियां ऐसी होती है जो कि प्रॉफिट बहुत ज़्यादा बांटती हैं डिविडेंड के फॉर्म में, ऐसे में वो ग्रोथ पे फोकस नहीं कर पाती हैं, तो वहाँ पे स्टॉक्स में एप्रिसिएशन हमें पहले स्टॉक का जो हमने डिस्कशन किया था वैसा नहीं मिल पाता है। तो इस बात का भी ध्यान दे के चलना चाहिए, ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा हाई डिविडेंड यील्ड वाली कंपनियां हमने रख ली और उसमें हमें डिविडेंड ही मिलता रहा, ग्रोथ नहीं मिलेगी फिर। तो ये बात अगर आप ध्यान में रखते हैं तो आप क्लियरली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आपके लिए विनिंग स्टॉक्स कौन से हो सकते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पे एक और एग्जाम्पल लेते हैं, आपको बातें क्लियरली समझ में आएंगी। ये स्टॉक सोलह सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, तीन हज़ार सात सौ अठहत्तर का यहाँ पे ग्राहम नंबर है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो चौबीस का है, यहाँ पे 0.43 के आसपास पी रेशियो है। हालांकि डायरेक्टली यहाँ पे अंडर वैल्यूड के आसपास तो नहीं मिल रहा है, बट फिर भी एक अंडर वैल्यूड कैटेगरी हम इसे करार कर सकते हैं, क्योंकि price to earning ratio industry price to earning ratio से कम दाम पे ट्रेड कर रहा है। तो ये क्राइटेरिया भी हम अप्लाई कर सकते हैं अपने ओवरऑल Investing डिसीजन मेकिंग में। ठीक है, इसके साथ ही साथ एक और एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर कंपनी है आप देखिए तो करंट प्राइस इसका चल रहा है तीन सौ आठ रुपये का, यहाँ पे तीन सौ अड़तालीस के आसपास ग्राहम नंबर चल रहा है। और अगर आप ध्यान दीजिए तो एक समय ऐसा था कि ग्राहम नंबर से बहुत ज़्यादा यहाँ पर डिस्काउंट मिल रहा था, एक सौ नब्बे रुपये के आसपास 52 वीक्स लो चला गया था इसका। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से और पीजी रेशियो के हिसाब से ये अंडर वैल्यूड दाम पे भी ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। अब जिन्होंने इसको एक सौ नब्बे रुपये पे इन्वेस्टमेंट किया होगा उनको एक अच्छा वैल्यूएशन मिला होगा वहाँ पे, क्योंकि ग्राहम नंबर जनरली चेंज नहीं होते मोस्टली। ग्राहम नंबर 348 का शेयर प्राइस 190 का, आप सोचिए शेयर प्राइस 190 से सीधे सीधे 308 रुपये तक आ चुका है। तो इन सब इंपॉर्टेंट बातों का ध्यान रखते हुए अगर हम stock market में इन्वेस्टमेंट करें तो हम भी अपने लिए विनिंग स्टॉक्स फिगर आउट कर सकते हैं। तो आई थिंक यहाँ से क्लियरली आपको स्ट्रैटेजी समझ में आ गई है कि कैसे हम या तो फंडामेंटल एनालिसिस करते हुए विनिंग स्टॉक्स फिगर आउट करते हैं या सर्टेन एप्लीकेशंस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में फिलहाल इतने दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो में कोई भी डाउट्स या किसी तरह के भी क्वेश्चंस हों तो आप उसको कमेंट्स में पूछना बिल्कुल ना भूलिए। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना बहुत ख्याल रखिए।